हेलो एवरीवन, स्वागत है दोस्तों आपका मेरे चैनल पे। मैं PRASHANT KUMAR SHUKLA advocate. साथियों, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे Madhya Pradesh High Court का एक और इम्पोर्टेंट लेटेस्ट judgement के बारे में जो हाल ही में आया है। और ये जो judgement है IPC की धारा 363, 376 और 366 ए, 344 के साथ पॉक्सो एक्ट की धारा 3/4, जहां इस व्यक्ति को इन धाराओं में Madhya Pradesh High Court द्वारा जमानत पर रिहा कर दिया गया। आइए जानते हैं इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट को। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल में पहली बार है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करना तो मत भूलिएगा। अगर किसी केस रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो कॉल पे भी अपना अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं, उसका नंबर मैंने Description बॉक्स में दिया है, उस लिंक से आप जाके हमसे contact कर सकते हैं। जो ये judgement था, जो इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट यानी तथ्य ये थे कि जो कहानी है कि घटना के समय जो अभियोजक है, अभियोजक जो एक नाबालिग थी उसकी उम्र 15 वर्ष से कम थी। घटना से पहले आवेदक और अभियोक्त्री एक दूसरे को जानते थे और वे एक दूसरे से प्यार करते थे और शादी करना चाहते थे। और 17/2/2023 को पीड़िता ने अपना घर छोड़ दिया और उसके साथ चली गई, जहां आवेदक उससे मिली और फिर वे गुजरात चले गए और पति पत्नी के रूप में एक किराए के कमरे में एक साथ रहने लगे। आवेदक ने पीड़िता के साथ बार-बार बलात्कार किया। ये जो केस के तथ्य थे। याचिकाकर्ता यानी कि इस व्यक्ति की तरफ से कोर्ट के समक्ष क्या बात रखी गई, आइए वो जानते हैं। बात ये रखी गई कि आवेदक ने कोई भी अपराध नहीं किया है, उसे मामले में जो है झूठा फंसाया गया है। उनकी पिछली जो जमानत याचिका को खारिज करने के बाद अभियोजक पक्ष और उसकी मां और उसके भाई ने ट्रायल कोर्ट के साथ पूछताछ की गई, लेकिन वे पूरी तरह से मुकर गए और अभियोजन के मामले का समर्थन भी नहीं किया। अभियोक्त्री की जो मां ने यह बताया कि FIR दर्ज कराने के समय अभियोक्त्री की उम्र लगभग उन्नीस वर्ष की, 19 वर्ष की थी और जो प्रोसिक्टिक्स के साथ जो रिलेशनशिप की सहमति देने वाली भी पार्टी थी। आवेदक जो था वो 20/3/2023 से हिरासत में है। तो ये बात इस व्यक्ति की तरफ से, अ, कोर्ट में रखी गई और जो प्रतिवादी ने इसका जोरदार विरोध किया, जहां न्यायालय ने इस व्यक्ति को, अ, IPC की जो धारा है यानी कि 363, 376 और 366A और साथ पॉक्सो एक्ट की धारा 3/4 के एक्ट के तहत इसको जमानत पे रिहा कर दिया। ये, ये इस इम्पोर्टेंट केस का judgement है और इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट है। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। लाइक शेयर कमेंट करना तो मत भूलिए। किसी केस से कोई भी क्वेरी कॉल पे भी अपना अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।